चलिए दोस्तों, लेके आ गया हूं आपके लिए और एक जबरदस्त वीडियो। एंड हम बहुत सारे अंडर वाले, जो अंडर होते हैं, अंडर 20,000, अंडर 30,000, ऐसे बहुत सारे वीडियोस करते हैं, लेकिन जनरली ये होते हैं premium mid range, mid range या एंट्री लेवल 10,000 के नीचे। बहुत कम बार, मतलब साल में एक या दो बार करते हैं flagship लेवल के अंडर 50,000। यस, आज का जो वीडियो होने वाला है दोस्तों, those are my top 5 picks under 50,000, मतलब 50,000 के नीचे के सबसे अच्छे स्मार्टफोन मुझे अभी कौन से लगते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों ये बताने से पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए, ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। Now let me tell you, हमने मिनिमम बेसिक क्राइटेरिया रखा हुआ है। हमारा जो, अ, अंडर के वीडियोस होते हैं सभी में हम बेसिक क्राइटेरिया रखते हैं, so that gives us a benchmark, और आपको भी बेंचमार्क मिल जाती है। आज की हमारी लिस्ट में बेसिक बेंचमार्क्स आर कम से कम 865 या फिर 855 प्लस प्रोसेसर होना चाहिए, डिस्प्ले में हाई रिफ्रेश रेट होना चाहिए, एमोलेड होना चाहिए, जी हाँ, that is very very important, fast charging का भी सपोर्ट होना चाहिए इसके अंदर। सो ओवरऑल जो भी एक flagship लेवल के स्पेसिफिकेशंस आप एक्सपेक्ट करते हो flagship फोन से, वो सब कुछ इसमें होने चाहिए। दोस्तों ये जो फोन है पांचवें नंबर पे, जी हाँ, पहले फिफ्थ नंबर का बताऊंगा और उसके बाद में पहले नंबर पे जाऊंगा। ये पिछले साल लॉन्च हुआ है, फिर भी अभी भी it is one of the top 5 phones under 50,000, OnePlus 7T Pro 855 plus processor पे आता है, आठ G B RAM, two fifty six G B storage, अच्छी battery, four zero three five milli ampere की बैटरी है, 30 वॉट का वार्प चार्जिंग है इसके अंदर। But the best part is, आप अगर डिस्प्ले के पास देखोगे 90 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट भी है इसमें। And at forty seven, forty eight thousand I think definitely it is at number 5। जो भी फोन्स दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं सभी के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, जरूर जाके आप देख सकते हो। दोस्तों ये जो चौथे नंबर का है, I love this phone, I honestly love. जब वो लॉन्च हुआ था तभी भी मुझे अच्छा लग, लगता था, और अभी नियरली एक साल हो गया उसे लॉन्च होके, and I still love it. I am talking about Asus ROG Phone 2। जी हाँ, it is the gaming phone and under 40,000 आपको 855 प्लस प्रोसेसर मिल रहा है, 6.59 इंच की एमोलेड 120 हर्ट्ज वाली स्क्रीन मिल रही है, eight G B RAM, one twenty eight G B storage है, जो बेस वेरिएंट अंडर 40,000 है वो है, 30 वॉट का चार्जिंग मिलता है, 6000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी है, एंड ऑल those gaming के लिए बटन्स वगैरह हैं, अच्छा कूलिंग सिस्टम है। Definitely under 40 it is still one of the best phones, मेरी लिस्ट में फोर्थ पे आता है डेफिनेटली। और दोस्तों हमारी जो लिस्ट में सबसे छोटा फोन मैं कहूंगा या फिर मैनेजेबल फोन कहूंगा, जनरली ये जो फोन्स होते हैं बड़े होते हैं, आप, अ, ROG Phone 2 के पास देखिए, दूसरे भी फोन्स देखिए, OnePlus 7T Pro वगैरह बड़े हैं, but this one realme X50 Pro is manageable. जी हाँ, फॉर्म फैक्टर अच्छा है, उतना ही नहीं, दो तीन चीजें स्टैंड आउट फॉर दिस। एक तो 65 वॉट का फास्ट चार्जिंग, दूसरा कैमरास, पीछे की तरफ आपको 64 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरास मिलते हैं, आगे डुअल मिलते हैं 32 megapixel plus 8 megapixel, fast charging है, अच्छी बैटरी है, और सबसे बड़ी बात दोस्तों क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 865 का प्रोसेसर आता है।
क्या चाहिए और overall I have personally use it for couple of months and I really really like it. Realme UI भी ठीक ठाक है, सो योर एक्सपीरियंस जो फोन के साथ होता है वो भी अच्छा है। And at forty forty two thousand, forty one triple nine, this I think definitely is number 3। दोस्तों ये जो अगला फोन है ये थोड़ा महंगा है मेरे हिसाब से, बट स्टिल अगर आप स्पेसिफिकेशंस वगैरह के पास देखते हो सही में अच्छा है, बड़ी स्क्रीन के साथ आता है। Mi 10, yes, forty nine triple nine इसकी प्राइस है, बट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर है। सबसे बड़ा जो हाईलाइट है वो है 108 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा पीछे की तरफ। जी हाँ, this is the only phone in this under 50,000 category जिसमें आपको 108 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है। और एक बात है दोस्तों, ये सिर्फ एक ही फोन है जिसमें 30 वॉट का वायरलेस चार्जिंग मिलता है। 30 वॉट वायर चार्जिंग तो है ही, लेकिन 30 वॉट वायरलेस चार्जिंग भी है। So camera and fast charging are stand out features. जैसे मैंने बताया फोर्टी नाइन ट्रिपल नाइन थोड़ा महंगा है, अगर 45 46 तक तो होता, होता था तो बहुत अच्छा होता था, but 865 processor, eight G B RAM, two fifty six G B storage, ये सभी चीज़ें आती हैं एंड डेफिनेटली मेरी लिस्ट में है नंबर 2 पे। और दोस्तों नंबर 1 पे जो आता है, they really surprise me with their pricing और इसीलिए नंबर 1 पे है, and that is OnePlus 8। जी हाँ, ये सिक्स जी बी वेरिएंट भी आता है एंड एट जी बी वेरिएंट का भी आता है। India specific six G B variant है OnePlus 8 में, six G B one twenty eight G B, that comes for forty one triple nine. 865 processor, six G B RAM, one twenty eight G B storage and that Oxygen OS का user experience. I find Oxygen OS one of the best U Is और, uh, मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ OnePlus 8 Pro, पहले OnePlus 8 भी इस्तेमाल किया हुआ है। पीछे की तरफ कैमरा ठीक ठाक है, मैं कहूँगा अगर सिर्फ कैमरा इंपॉर्टेंट है तो आप इस लिस्ट में जो दूसरे फोन्स हैं उसके पास देख सकते हो, बट ओवरऑल एक्सपीरियंस के बारे में अगर बात करूं तो OnePlus 8 definitely comes at number 1 in my list. तो दोस्तों ये थे मेरे टॉप 5 पिक्स, लेकिन अगर आपको आईफोन चाहिए तो अभी अंडर 50,000 में आपको iPhone SE मिलता है जिसमें ए थर्टीन बायोनिक है। बाकी के फीचर्स इतने खास नहीं है, 4.7 इंच की स्क्रीन है, छोटी स्क्रीन है, बट अगर आईफोन चाहिए इट इज़ अ पावरफुल छोटा मॉन्स्टर मैंने कहा है उसको, तो उसके पास आप देख सकते हो। या फिर अगर आपको सैमसंग का चाहिए, उसमें हाई रिफ्रेश रेट नहीं है, उसकी वजह से इस लिस्ट में नहीं है, so you can also go for S ten lite which really I think is a good phone. It needed to have a fast refresh rate screen definitely. और दोस्तों जैसे मैंने बताया सभी के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप जाके देख सकते हो। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियोस का फायदा होता है लाइक करके हमें ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep Trakin and stay safe.